क्वेश्चन नंबर 90 में देखें तो क्या बोलता है कि अपने पास एक ट्रायंगल है ABC जिसमें A B and A C का रेशियो दिया है फाइव इज टू टू का। आइए देख लेते हैं, ABC ये फाइव एक्स है तो ये टू एक्स हो जाएगा, फाइव इज टू टू है तो BC का वैल्यू नाइन सेंटीमीटर है। फिर बोला है B A is produced to D, diagram को नीचे करना पड़ेगा। BA को हमने D तक प्रोड्यूस किया है ऐसे, और क्या बोलता है bisector of C A D, C A D का जो एंगल bisector है ऐसे करके जाएगा। यह BC जो एक्सटेंडेड है इसको कहाँ पे कट किया है, E पे। हमें बताना है CE का वैल्यू क्या होगा, कोई वैल्यू तो दे, हाँ ये नाइन सेंटीमीटर दिया है, हमें CE का वैल्यू बताना है, तो एक क्वेश्चन मार्क ले लेते हैं। अच्छा एक बात बताइए, अगर ये एंगल bisector है ना, एंगल bisector, तो एंगल bisector ऑपोजिट साइड को एडजेसेंट साइड के रेशियो में डिवाइड करता है। कहने का मतलब ये जो A B by A C हुआ ना, ये क्या होगा, ए बी, बी से स्टार्ट होने वाला साइड क्या है, बड़ा वाला साइड ई तक जाना होता है आपको, तो पता चलेगा कि ए तो हो गया बी ई, नीचे है ए सी, सी से स्टार्ट होने वाला आ गया सी ई। अभी A B by A C तो दिया है five by two, B E का वैल्यू कितना है तो बोलेंगे ये तो नाइन प्लस क्वेश्चन मार्क हो गया और नीचे का वैल्यू है क्वेश्चन मार्क। तो बस यहाँ से कैलकुलेट कर लेते हैं, तो five times question mark equal to eighteen plus two times of question mark, तो यहाँ से आ गया क्वेश्चन मार्क का वैल्यू सिक्स। सी का वैल्यू सिक्स सेंटीमीटर है, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आना है ऑप्शन नंबर सी।
तो अगर ये वीडियो ने किसी भी तरह से आपको मदद पहुंचाई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पे सारे बेस्ट Pyq का सोल्यूशन मिलेगा आपको डिटेल में। और अगर हम यहाँ पे कोई कॉन्सेप्ट डिस्कस करते हैं तो उठाएंगे बेसिक से, लेके जाएंगे टॉप तक। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए सॉल्यूशन के साथ और एक नए कॉन्सेप्ट के साथ।